बहुत इंतजार कराया आपको श्री जेपी अगर्वाल जी श्री कमलनाथ जी श्री दिग्विजय सिंग जी श्री गोविन सिंग जी श्री कांतीलाल भूरिया जी श्री सुरेश पचारी जी श्री अरुन यादव जी श्री अजय सिंग जी श्री विवेक तन्खा जी श्री राजमनी पतेल जी श्री नकुलनाथ जी श्री नीलानशू चतुर्वेदी जी श्री सतिनारायन पतेल जी श्री जीतु पत्वारी जी श्री जय वर्धन सिंग जी उपस्तित, सभी, विधायकान, नेतागन, महिला कॉंग्रेस, यूध कॉंग्रेस, नस्यू आई और सेवा दल के मेरे सभी साथी, सभी कारी करता। सभभाईया बहनन, आपको हमारी राम राम, मौई आज ग्वाली और चंबल में आई के बड़ी खुशी भई मैं पहले भी पितामरा मैया के दर्शन को आई हती, मौई दादी इंद्राजी आपके क्षेत्र में आई हती, उनने मौई रानी लक्ष्मी भाई की कहानी खूब सुनाई हती, मौई बच्पन में तुम्हाई क्षेत्र की वीरता और साहज की कहानियां पतो हो, पतो हैं। इतिक दूर दूर से आई मेरी बहनन और भाईया, आप सब लोगों का धरनेवाद। देखे, मैं यहाँ ग्वालियर आ रही थी, तो मेरे साथियों ने, कई साथियों ने, मुझे मुझे मुद्दे भेजे, कि कौन-कौन से मुद्दे हैं, जो ग्वालियर में, मज्यप्रदेश में महत्वपूर्ण हैं, और मुझे भाशन में क्या-क्या कहना चाहिए। जब मैं उन मुद्दों को पढ़ रही थी, उन सुझाओं को पढ़ रही थी, तो मुझे लगा कि ज़्यादा तर नकारात्मक बाते थी। और मेरे मन में ये बात आई, कि क्या हमारी राजनीती आज सिर्फ आरोप और प्रत्यारोप में फस गई है, क्या इससे आगे भी कोई राजनीती हो सकती है, इससे बढ़तर भी हम कुछ ऐसी बाते कर सकते हैं, जो जनता की मतलब की बाते हों। देखिए, भारती राजनीती की नीव, स्वतंत्रता के अंदोलन से में डली थी। स्वतंत्रता का जो हमारा अंदोलन था, उसे सत्य ग्राय का नाम दिया गया था। तो सत्य की लड़ाई थी। तो हमारी पूरी राजनीती की जो नीव है वो उसी लड़ाई में है। तब ही डली, तो हमारी एक परंपरा रही है हमारे देश की, कि हम नेताओं में सभ्यता, सरलता, सादगी और सच्चाई ढूनते हैं। हम चाहते हैं कि ऐसे नेता हों, जिन में ये स्वभाव हों। और किसी के वढ़ात पर परसंटों के लिए हमारी राजनीती की जो नेकिताओं परिस्प्रिया बदल गई है। आरोप, प्रत्यारोप, एक दूसरे की बुराई, हम मंच पे आते हैं। आपको गिनवा देते हैं कि इनके क्या गुण हैं और अवगुण हैं। वो हमारे गिनवा देते हैं। और मुझे अक्सर लगता है कि इस बीच जो जनता के असलीम होते हैं, वो डूब जाते हैं। आजकल शोहरत, बड़े बड़े बिजनस वालों को देश की संपत्ती, सौपने की राजनीती, एहंकार की राजनीती चलती है। मैं भी जब यूपी गई, तो मेरे साथियों ने बोला दीदी, बड़ी गाड़ी में बैठो। मैंने का क्यों? क्योंते भोकाल होना चाहिए। तो आजकल भोकाल की राजनीती है, शान शोहरत की राजनीती है, और कहीं पे बीच में जो जन्ता की समस्याएं हैं, जो सत्य है इस देश का, वो डूब रहा है। यहां खड़े होकर यह कहना बहुत आसान है, दूसरों की आलोचना करना बहुत आसान है, आखिर राजनीतीक सब्यता को कायम रखने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसकी होती है? प्रधान मंत्री की ही होती है। लेकिन दो दिनों पहले की बात है, विपक्ष की बहुत बड़ी मीटिंग हुई, तमाब विपक्षी दल के बड़े बड़े वरिष्ट नेता आए। उसी दिन या अगले दिन प्रधान मंत्री जी का एक बनाया बयान आया। और इस बयान में उन्होंने कहा कि जितनी भी विपक्ष के नेता हैं, जितने भी विपक्ष की पार्टियां हैं, एक जटके में प्रधान मंत्री जी ने, जैसे सब धान बाइस पसेरी, सब को चोर बोल राला। इतने वरिष्ट नेता, अपने अपने प्रदेशों के प्रतिनिधी, बड़ी बड़ी पार्टियों के नेता, जिन्होंने आज जीवन देश के लिए संखर्श किया, जिनका देश प्रदेश में आदर है, जो जनता के मुद्धे उठा उठा कर आगे बढ़े राजनीती में उनका इस तरह का अपमान प्रदान मंत्री जी ने खुद कर दी, और दूसरी तरफ देखिये, मनिपुर में दो महीनों से पूरा प्रदेश जल रहा है, घरों में आग लगाई जा रही है, मार काट हो रही है अपस में, महिलाओं के साथ भयावय अत्याचार हो रहा है, बच आरे प्रदान मंत्री जी ने सततर दिन के लिए कोई बयानी नहीं दिया इस पे, वहाँ पे आक्शन लेना छोड़िये, एक लवज नहीं कहा, कल मजबूरी में, क्योंकि ये कितना भयावय विडियो वाइरल हुआ, कि वो फिर चुप नहीं रह पाए, तो मजबूरी में कल इक बयान दिया, उन्होंने एक वाक्च बोला, और उस वाक्य में भी राजनीती गोल दी, उस वाक्य में भी उन्होने उन प्रदेशों का नाम ले लिया, जिसमें विपक्ष की सरकार है, तो मैं आपसे पूचना चाहती हूँ कि ये जन आक्रोश लिखा है, ये जन अब के ही मुद्दों पर है कि नहीं हैं और यहां खड़े होकर मैं भी इस 30 मिनट के भाशन में 10 प्रधान मंत्री जी की अलोचना कर सकती हूँ 10 मिनट के लिए मैं यह कह सकती हूँ कि कितनी गोश्नाहें नकली घोश्नाहें की कितने घोटाले किये कितने नाटक करते हैं शिवराद जी और मैं दस मिनट के लिए सिंद्या जी के बारे में भी बोल सकती हूँ कि किस तरह से अचानक उनकी विचार धरा ही पलट गई लेकिन आज मैं यहां आपका ध्यान भटकाने के लिए नहीं आई हूँ मैं आपके मुद्दों पर बात करने आई हूँ और आज जो सबसे बड़ा मुद्दा है आपका मैं जानती हूँ क्या है महंगाई का मुद्दा है सबसे बड़ा मुद्दा आज महंगाई है और मैं सिर्ज सबजी फल आटा गेहूँ इस सब की मैं महंगाई नहीं कह रही हूँ ये तो है ही जब टमाटर डेड़ सो रुपे में आप खरीद नहीं सकते तो ये तो है ही लेकिन इस महंगाई से किस तरहे आपकी कमर तोड़ी जा रही है उसकी बात कर रही हूँ मैं वो बात कर रही हूँ कि जब घर में इतनी बारिश हो रही है, आज कल छट से कुछ पानी गिर रहा है, आपको मरमत करवानी है, वो मरमत महंगी हो गई है, आपको किसी के घर जाना है, कुछ ले जाना है उनके लिए, वो खरीदना मुश्किल हो गया है, आपके बच्चों की फीज भरना मुश्किल ह हो गया है इतनी बारिश में जो बच्चे स्कूल पाट चाला तक जा रहे हैं उनके लिए छाता खरीदना मुश्किल हो गया है आपके पूरे जीवन पर एक बहुत बड़ा बोज बन गई है ये महंगाई तो ये सिर्फ टमाटर के भाव की बात नहीं है ये बात आपके जीवन की है कि किस तरह आप गुजारा कर पा रहे हैं मैं समझ नहीं पा रही हूँ मेरी बेहने यहां बैठी है सबसे बड़ा बोज इन पर है समाज का बोज महंगाई का बोज मेरी बेहने उठाती है सबसे जादा आज रसोई के लिए सामान खरीदना है टेल खरीदनी है वो भी न मिलता तो था उसमें गैस बरना ही मुश्किल हो गया है आज आपको खरीदने जाना है तो हजार रुपे से कम नहीं मिल रहा हूं बच्चों की परवरिश कैसे होगी सुबह उठके आप अगले दिन का सामना कैसे करते हैं कोई बिमार पर जाता है तो घबरहाट उनकी भी होती ह है और इस बात की भी होती है कि मैं दवाई कहां से खरीद के लहूं गर पे बिमार पड़ा है लेकिन दुकान जाकर में इतनी महंगाई है कि दवाई ही नहीं मिलेगी मैं क्या करूं आज ये हैं आपकी परिश्चितियां तो इस बीच मुझे उचित नहीं लगता कि यहां आ हर प्रदेश में हर गाओं में हर मुहले में जब कोई नेता जाता है तो उसे जनता के मुद्दों पर बात करना पड़ेगा उसको बताना पड़ेगा कि ये महंगाई क्यों है कि महंगाई के साथ साथ इतनी बेरोजगारी क्यों है कि एक ऐसी सरकार क्यों है आज हमारे देश में जिसने पूरी की पूरी देश की संपती एक या दो बड़े-बड़े बिजनस वालों को बेच दी जहां से आपको रोजगार मिलता था उन कंपनियों को जब इन्होंने अपने मित्रों को सोपा तो उनको मालूम होगा कि आप बेरोजगार होंगे आपको रोजगार कहा से मिलता था पी एस यू से मिलता था बड़ी-बड़ी जो सरकारी कंपनी थी उनसे मिलता था आपको रोजगार खेती की कमाई से मिलता था आपको रोजगार सेना से मिलता था आपको रोजगार छोटे-छोटे व्यापार से मिलता था आज परिस्तिति जो बड़ी बड़ी कंपणिया है वो तो सारी सौंप दी इनों ने अपने दोस्तों को सेना की भरती का क्या किया अगनिवीर का आप जानते हैं कि आपका ये जो शेत्रहर ग्वालियर का क्षेत्र रह राणी लक्ष्मी बाई जी का अक्षेत्र है, यहां से तमाम वीर जवान जाकर हमारे सरहत पे खड़े होते हैं, आप जानते हैं सबसे अच्छी तरह कि जब से अगनी वीर की स्कीम आई और चार साल की सेना में भरती कराई गई, तब से क्या स्थिति हैं, मैं कुछ हर्याना के नौजवानों से मिली, उन्होंने मुझे बताया कि ट्रेनिंग से ही लोग वापिस जा रहे हैं घर, तो कहते हैं कि हम इतनी ट्रेनिंग, इतनी कड़ी ट्रेनिंग कर किसलिए रहे हैं, हम इतनी कड़ी ट्रेनिंग इसलिए कर रहे हैं कि चार साल बाद हम बेरोजगार होके वापिस आ जाएं, और इतनी महंगाई है, इतनी मुश्किले हैं, कि किसानी से भी नहीं कमा पाएंगे, तो घर आकर क्या करेंगे, वहां भरती के लिए तमाम नौजवान पढ़ाई करते हैं, माबाप मेहनत की कमाई से उनके लिए पैसे एक अठे करते हैं, कोई दस हजार के ट्यूशन, कोई बीस करके ट्यूशन करता है, और फिर देखिये, पटवारी के इंतिहान में किस तरह से घोटाला हो गया, तो इन चीजों का समाधान क्या है, आज, शर्म की बात है, शर्म की बात है, कि सिर्फ मात्र सरकारी जो नौकरिया है, मात्र 21 दी गई हैं पिछले तीन सालों में, 2018 में जब हमारी सरकार बनी थी, तब इन्होंने सरकार गिराई, उससे पहले, इनकी सरकार दस सालों से चल रही थी, उससे जादा, आज, अठारा सालों से इनकी सरकार है, और ये परिस्थितिया है, तो चुनाओं के पहले, ये कहने का क्या फाइदा है, कि हम फला स्कीम बनाएंगे, हम महिलाओं को कुछ देंगे, हम नौजवानों को रोजगार देंगे, क्या फाइदा है, अठारा साल से तो आप सरकार में रहे हैं, तब तो आपने कुछ दिया नहीं, तो ये परिस्थितिया है, ये सच्चाई है, आपके मुद्दे क्या है, महंगाई है, बेरोजगारी है, जिस तरह से ये घोटाले पर घोटाला होता जा रहा है, जिसकी बड़ी लंबी लिस्ट है यहां मेरे पास, निकालते हूँ, क्योंकि इतनी लंबी है कि इतने सारे याद भी नहीं रह पाते, खिर निकाल के बाद मैं बताऊंगी दिख नहीं रही, तो इन्होंने इतने सारे घोटाले किये, कुछ नहीं छोड़ा, सड़के नहीं छोड़ी, कुछ नहीं छोड़ा, भगवान की मूर्तिया नहीं छोड़ी महाकाल में, देखिए, एक बात है, देखिए, दो बातें, इंसान, इंसान की जो नीव होती है न, उसी तरह की नियत होती है, और उसी तरह से जो सरकार होती है, उसकी जो नीव होती है, उसी तरह की नियत होती है, ये जो सरकार इन्होंने हमारी सरकार गिरा के बनाई, इसकी नीव ही गलत थी, पैसों से खरीदी सरकार है, तो इसकी नियात इसका नतीज़ा क्या है कि इसकी नियाती खराब है शुरू से सिर्फ लूट सिर्फ गोटाले में ध्यान रहा है उपर से 18 साल से सरकार चली आ रही है अब आप बताईए 18 सालों के लिए जिसके पास सत्ता होती है उसको क्या होता है 18 सालों से सत्ता में रहने से अहंकार होता ही होता है और इस कदर होता है कि जो आज पास के अधिकारी होते हैं जो साथी होती हैं वो भी सच्चा यह नहीं बताते तो अठारा सालों में नेताओं की ये आदत अक्सर हो जाती है कि वो सोचने लगते हैं कि सत्ता तो हमेशा ही उनके साथ रहेगी और जब हमेशा सत्ता साथ रहेगी तो काम करने की क्या जरूरत है भाईया कोई पूछने वाला तो है नहीं जब समय आएगा ध्यान भटका देंगे जब समय आएगा दूसरी बाते कर लेंगे जिससे जनता के जजबात जुड़े हुए हैं फिर से जनता भूल जाएगी कि महंगाई है जनता भूल जाएगी कि बेरोजगारी से मर रही है जनता भूल जाएगी कि किसान खेती नहीं कर पारा कुछ खरीद नहीं पारा पेट्रोल डीजल के दाम इतने बढ़ गए और फिर से हमें वोट मिल जाएगा 18 क्या 5 साल और हम सत्ता में रहेंगे हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है और आज मध्य प्रदेश में यहीं परिस्थितियां है सत्ता की वज़े से हंकार है सत्ता की वज़े से आलस है और सुन लीजिए सत्ता का स्वभाव है कि वो इंसान की भी अससलियत उभार देती है ये सत्ता का स्वभाव है आप सत्ता को एक नेक इनसान के हाथ में दो वो भलाई करेगा आपकी सेवा करेगा आप सत्ता को गलत इनसान के हाथों में दे दो तो इसी तरह की लूट मचेगी जो आपके प्रदेश में आज मच रही है महिंगाई बेरोजगारी से समाज में तनाव बढ़ता है जब समाज में तनाव बढ़ता है तो अत्याचार बढ़ते हैं और अत्याचार हमेशा उन्ही पर होते हैं जो जादा कमजोर हैं आप सबने देखा कि आदिवासियों के साथ किस तरह की हरकते की जा रही हैं आपने देखा कि इनके शासनकाल में दलितों के साथ कित्ते अत्याचार हो रहे हैं महिलाओं की तो हम बात ही ना करें हर रोज बलातकार होता है एक तरफ आपके आपगारों में बड़े बड़े इनकी सरकार के और दूसरी तरफ ये खबरे कि किसी भाजप्पा के नेता के बेटे ने किसी के बलतकार किया है उसका अरोपी है या फिर किसी महिलाया की छेर चाड़ की है तो ये परिष्थितियां हैं अब आपको समझाना जरूरी भी है लेकिन मैं जानती हूँ कि सबसे ज़्यादा विवेक जनता में होता है सबसे ज़्यादा और मेरी समझ ये है कि जनता कभी खलत निर्ने नहीं लेती जो भी निर्ने है उसका आदर लोगतंत्र को करना पड़ता है तो अब समय आ गया है कि आप अपने लिए अपने भविश्य के लिए एक बहुत बड़ा निर्ने करने वाले हैं ये निर्ने क्या है कि अगले पाट सालों में क्या आप यही चाहते हैं जो आपने पिछले पाट सालों में देखा और इस विशे में मैं आप से पूछना चाहती हूं मेरे नौजवान भाई बहन बताइए आप मेंसे कित्टों को रोजगार मिला है मेरे किसान भाई बहन यहां हैं आपकी जिंदगी बहतर हुई है कि नहीं नहीं हुई पाथ सालों में आपकी तरक्की हुई है कि नहीं यहाँ व्यापारी होंगे छोटे दुकानदार वाले भी होंगे रहडी पट्री वाले भी होंगे क्या आपके जीवन में तरक्की आई है कि नहीं आप कितनी मेहनद से कमाते हैं कुछ नहीं बचता आपके पास और जो आप पर सत्ता है जो जिनके पास सत्ता है जो आप पर राज कर रहे हैं आलस के बावजूद गोटाले पे गोटाले कर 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 कमा रहे हैं बड़े बड़े आलीशान महल हैं उनके बड़े बड़े बिजनेस वालों के साथ गूमते फिरते हैं लेकिन आपके पॉकेट में आपके जेब में एक पाई नहीं बेचती आज ये अभाव है तो इसलिए है क्योंकि आप जागरुक नहीं बनें मैं आप ही को दोशी ठहराऊंगी कि आपकी जागरुकता में कमी है आप नेताओं से सही सवाल कर नहीं रहे हैं आप नेताओं से पुछे कि एतने घोटाले क्यों हो रहे हैं कि आपने 22 जागोशनाएं की उसमें से क्या आपने 2 हजार भी पूरी की आप क्यों नहीं पूछ रहे हैं कि ये दो 20-25 भोटाले इनकी जो लिस्ट है ये हर रोज बढ़ती ऐसी चली जा रही है आप ये नहीं पूछती कि आपके लिए इतनी महंगाई और इस देश के जो बड़े-बड़े उद्योग पती है जिनको इन सरकारों ने आपकी संपत्ती दे दी है उनकी कितनी कमाई है मैं बताती हूँ 16-100 करोड रुपे एक उद्योग पती एक दिन में कमा रहा है जिसको इस देश की संपत्ती दे चुके है 16-100 करोड रुपे एक दिन में और इस देश का किसान एक दिन में 27 रुपए नहीं कमा पा रहा हूँ। तो आज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, बदलाव चाहते हो की नहीं चाहते हो। आप एक इमानदार सरकार चाहते हो की नहीं चाहते हो। आप इस सरकार को हटा कर एक ऐसी सरकार बनाना चाहते हो जो आपके लिए दिन रात एक करके काम करें की नहीं। आज 1600 युवा बेरोजगार हैं प्रदेश में, 1600 युवा, आज महत्या कर रहे हैं बेरोजगारी के वज़े से। युवा जो होता है वो आशा रखता है, मैं तो कांगशाए होती हैं उसकी, माबाप के लिए कुछ करेगा, कमाएगा, घर में जो बच्चे हैं उसकी परवरिश करेगा, आज वो सारे सपने तोड़ दिये हैं। क्या आप ऐसी सरकार चाहते हैं, जो रोजगार दिलवाएं, जो आपको मजबूत बनाएं, जो बध्यप्रदेश के नौजवानों को अपने पैरों पे खड़ा करे की नहीं। मैंने उत्तर प्रदेश में एक नौजवान से पूछा, कि बेटा, ये जो राशन की बोरी तुम्हें दी जाती है, तुम्हें ये चाहिए, कि तुम्हें नौकरी चाहिए। मैं सब से पूछती थी, एक ऐसा नौजवान नहीं था, जिसने का मुझे राशन की बोरी तो, एक नहीं था, जितने भी नौजवान थे, चाहे जितने गरीब हों, चाहे छोटे-छोटे से घर में रहते हों, वो सब कहते थे हमें रोजगार चाहिए, हमें नौकरी चाहिए, हम अपने पैरों पे खड़े होकर अपने परिवार के लिए खुद कमाना चाहते हैं और इस सरकार ने आपको निर्भर बनाने का काम किया है, आपको राशन पर निर्भर करेंगे या आपको अपनी फालतू की स्कीमों पर निर्भर करेंगे जिसमें आपको कुछ मिलता भी नहीं है, लेकिन आपको रोजगार नहीं दिलवाएंगे, आपको अपने पैरों पर आपके लिए कुछ वादे कुछ गारंटी लाई है जब मैं कहती हूं कि कांग्रेस गारंटी देगी तो मैं इस अधार पर कहती हूं कि हमारी जहां-जहां सरकारे हैं वहाँ-वहाँ हमने जो गारंटी दी वो निभाई जा रही है चाहे आप मध्या प्रदेश में चाहे आप करनातका में चाहे आप हिमाचल प्रदेश में चाहे आप राजस्थान में देखे तो जो वादे किये थे वो निभाई जा रहे हैं राजस्थान में चाहतीस गड़ में कि माचल प्रदेश में पुरानी पेंशन की स्कीम लागू है जब आप सरकारी नौकरी लेने जाते हैं तो उसमें सबसे बड़ी चीज क्या होती है जीवन के लिए सुरक्षा मतलब कि नौकरी 20-25 साल नौकरी करने के बाद आपको पेंशन मिलेगा आपको एक सहारा मिलेगा वो सहारा आज नहीं मिलता सरकारी कर्मचारियों को सरकार कहती है पैसे नहीं है इसके लिए तमार सरकारी कर्मचारी परेशान है इनके पास बड़े बड़े उद्योगपतियों के लोन माफ करने के पैसे है आपके pension देने के पैसे नहीं है इसलिए जहाँ जहाँ Congress की सरकार है वहाँ वहाँ पुरानी pension आज लागू है क्योंकि हम आपका आदर करते हैं हम समझते हैं कि जो सरकारी कर्मचारी है जो दिन रात सालों के लिए सेवा करता है उसके लिए बढ़ापे में भी सहारा होना चाहिए और यहाँ पे भी एक खोशना यह है guarantee कि पुरानी pension यहाँ भी लागू होगी मेरी बेहनों के खातों में हर महीने सीधे 1500 रुपे डाले जाएंगे जो गैस का सिलिंडर आज आपको 1000 रुपे से कम में नहीं मिल रहा है आपको 500 रुपे में दिलवाय जाएगा 100 यूनिट बिजली आपको माफ होगी मुफ्त में मिलेगी और 200 यूनिट पर बिजली बिल आदी की जाएगी जो किसानों के कर्ज माफ करने का काम हमने 2018 में शुरू किया था वो नई सरकार अगर कॉंग्रेस की बनेगी तो उसे पूरा करेगी आज आज 36 गर में कॉंग्रेस की सरकार है 2600 रुपे धान मिल रहा है 2600 रुपे आपको मिलते हैं धान के लिए जहां पे हिमाचल में हमारी सरकार है वहाँ जो वादे किये उनको पूरा करने का काम शुरू है करनाटका में कहा था कि महिलाओं को बस में यात्रा मुफ्त में मिलेगी आज महिलाओं मुफ्त में यात्रा कर रही है तो इस बार मध्यप्रदेश में मुझे लगता है कि प्रचंड बदलाव की लहर है और मैं आपसे आगरे करती हूँ कि प्रचंड बहुमत से आप इस बार कॉंग्रेस को जिताईए एक ऐसी मजबूत सरकार बनाईए जो ना खरीदी जा सके ना गिराई जा सके जो पाँच सालों के लिए दिन रात आपके लिए काम करे और आपके ही भविश्य को मजबूत बनाएं एक ऐसी राजनी थी लाइए अपने प्रदेश में जो आपके भविश्य को मजबूत बनाने के लिए आपकी समस्याओं को सुलजाने का काम करे आपकी जितनी भी छोटी छोटी समस्याएं है और जितनी बड़ी समस्याओं से आप जूज रहे हैं उनको सुलजाने का काम पहले दिन से शुरू होना चाहिए और कमलनाथ जी से मैं अपनी तरफ से एक मैं एक छोटी सी मांग अपनी तरफ से भी करना चाहती हूँ अभी रास्ते में मैं यहां आ रही थी तो कुछ मुझे दिव्यांग लोग मिले उन्होंने कहा कि उनका पेंशन सिर्फ मात्र छेसो रुपए है तो मैं आपसे आग्रे करती हूँ कि आपकी जब सरकार बनेगी तो उनका पेंशन भी जरूर बढ़ाईएगा देखिए यह ग्वालियर चंबल की धरती है जैसे मैंने कहा जहांसी की रानी की धरती है बड़े बड़े यहां से महां पुरुष हुए अपने शेत्र के लिए अपने देश के लिए अपनी जनता के लिए जी जाने की कुआलियर चंबल बारे अपकी जी मामा जी की भरष सरकार बदल बे बारे है बोलो बदल बे बारे है ना ठीक बोल रही हूँ और बोलो आपकी भाशा में एक बार हमाएं संगे जोर से बोलो बाजपा जाए बे बारी है कॉंग्रेस आए बे बारी है और आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि इतने समय से आपने मेरा इंतजार किया मेरी बातों को आपने ध्यान से सुना मैं आशा रखती हूँ कि आप इन बातों को भूलेंगे नहीं और चाहे जिस भी पार्टी का नेता आपके सामने आए मन्च पे खड़ा हो आप उस से ये जरूर पूछिए कि आपके मुद्दों पे बात करें और आपके लिए वो क्या करेंगे कि आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद आपके लिए ग्वालियर ग्रामिर के जिलादेक्ष प्रभुद्याल जोरे से अन्रोज करूँगा कि आपके आपके हमारी श्री मती प्रियंक्या गानी सहाय श्री कमलनाज जी श्री दिग्वेर सिंग जी श्री जेपी अकरवाल जी श्री गोविन सिंग जी